अगर आपको भी घूमने फिरने का शौक है लेकिन आप भी भीड़ भाड़ वाले टूरिस्ट स्पॉट से थक चुके हैं और कोई सुकून भरी जगह जाकर चैन की सांस लेना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पहुंच गए हैं, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं एक ऐसी ही प्यारी सी जगह के बारे में जिसका नाम है jibhi. ये हिमाचल प्रदेश का एक बहुत ही सुंदर गांव है। jibhi को अभी कुछ साल पहले ही हिमाचल टूरिज्म में इंक्लूड किया गया है। इस वीडियो में मैं कवर करने वाली हूँ वो सारी प्लेसेस जो आप jibhi में जा सकते हैं। आप ये भी जानेंगे कि आप कैसे jibhi तक पहुँच सकते हैं, वहाँ लोकल ट्रैवल कैसे कर सकते हैं, वहाँ कहाँ रह सकते हैं, कौन से रेस्टोरेंट्स को ट्राई कर सकते हैं। In short, everything about Jibhi. So stay tuned till the end and without any further delay, let's get started. तो jibhi पहुंचने के लिए कोई भी डायरेक्ट बस नहीं है। आपको यहाँ आने के लिए मनाली जाने वाली बस लेनी होगी और ऑट उतरना होगा। आप चाहें तो ऑनलाइन हिमसुटा की ऑफिशियल वेबसाइट से बस बुक कर सकती हैं या फिर किसी और प्राइवेट एजेंसी से ऑनलाइन बस बुक कर सकते हैं। रात को दिल्ली से अराउंड नौ बजे बस लेंगे तो मॉर्निंग में छह बजे तक आप इजीली ऑट पहुंच जाएंगे। ऑट से आपको डायरेक्टली jibhi के लिए बस मिल जाएगी। कुछ बसेस डायरेक्टली jibhi नहीं जाती, वो सिर्फ बंजार तक जाती हैं। अगर आप वो बस लेते हैं तो आपको बंजार से jibhi के लिए दोबारा बस लेनी होगी, इसलिए आप डायरेक्ट बस प्रेफर करें। अराउंड सेवन थर्टी से बस चलनी शुरू हो जाती है। बस का फेयर होगा एटी रुपीज पर पर्सन। यहाँ से आप चाहें तो डायरेक्ट कैब भी कर सकते हैं। अगर आप कैब करते हैं तो आपको फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज देने होंगे। jibhi में अगर आप अपना होटल प्री बुक करके आए हैं तो आप वहां जाकर रेस्ट कर सकते हैं, वरना आपको बस मेन मार्केट में ड्रॉप करेगी, जिसके आसपास आपको बहुत सारे होटल्स, होमस्टे दिखेंगे। आप वहां जाकर डायरेक्ट बुकिंग भी कर सकते हैं। I had stayed at this property. इसका नाम था let's take it easy. दो इसके लिए हमें तीन सौ चार सौ मीटर की हाइकिंग करनी पड़ी, but the view was worth it. So if you want you can also book this home stay. Rest करने के बाद आप चले जाइए jibhi waterfall.
So right now I am going to Jibhi waterfall. ये यहाँ से वॉकिंग डिस्टेंस पर ही है, तो हम पैदल चलते हुए जा रहे हैं। And the view is so nice, the roads look so beautiful.
ये मेन मार्केट से अराउंड ट्वेंटी मिनट्स दूर है, तो आप वॉक करके यहाँ तक पहुँच सकते हैं। वाटरफॉल के मेन गेट से वाटरफॉल तक का रास्ता काफी ग्रीनरी से भरा हुआ है। You will definitely enjoy the beautiful track. Waterfall के अराउंड का एरिया भी काफी पिक्चर्स है, so you can click great pictures.
After Jibhi waterfall you can go to mini Thailand. वैसे इसका ओरिजिनल नेम कुली कतांदी है। ये jibhi waterfall से अगेन बीस पच्चीस मिनट के डिस्टेंस पर है, so you can walk by till there. रास्ते में आपको ये बोर्ड दिखेगा जहां से आपको नीचे का रास्ता लेना होगा and after some distance you will reach this place. So basically यहाँ पर दो बिग रॉक्स हैं और उसके बीच water stream. Again a great place for pictures. इन दोनों प्लेसेस को कवर करने के बाद आप रिवर साइड व्यू को एंजॉय करने के लिए जा सकते हैं। वापस मेन मार्केट में आकर S B I A T M के पास से नीचे को एक रास्ता जाता है। यहाँ आप जाएंगे तो आपको काफी अच्छा व्यू मिलेगा। रिवर साइड काफी रेस्टोरेंट्स भी हैं, so in case you want to enjoy your food with this view you can do that, and if not then आप वैसे भी जाकर यहाँ बैठ सकते हैं। Trust me, spending time here was the best memory for us in this trip. So don't forget to visit here. This is my personal recommendation. वैसे तो आपको मेन मार्केट में कई रेस्टोरेंट्स दिखेंगे जहां पर आप जा सकते हैं। My personal favourite was Musafir Cafe. People here treated us so nicely and इनका फूड भी काफी अच्छा था। So you can give this one a try. Another good cafe that you can go to is the Forest Bean Cafe. ये मार्केट से थोड़ा और आगे है, सो आपको यहाँ तक पहुँचने के लिए टेन मिनट्स का वॉक करना होगा। But the aesthetics and food of this cafe was amazing. Do try their mushroom pizza, it was great. For your next day, you can plan for trek to Raghupur Fort and Serolsar Lake. इन दोनों ट्रैक को करने के लिए आपको पहले jalori pass तक जाना होगा। अगेन अगर आप कैब करके जाना चाहते हैं तो मेन मार्केट से you can ask for it and around fifteen hundred में आपका आना जाना हो जाएगा। But if you want to take local bus, you can go to the bus stop and from there around eight thirty सबसे पहली बस आती है and it will cost you just eleven rupees. So cheap ना? I was also shocked when I got to know the ticket price. Around एक घंटे की जर्नी रहेगी ये। बस एक बीस मिनट का स्टॉप भी लेती है जहां आप अपना ब्रेकफास्ट कर सकते हैं, because इतनी जल्दी jibhi की मेन मार्केट ओपन नहीं होती तो आपको मोस्ट ऑफ the shops बंद ही मिलेंगी। jalori pass के लिए जहां बस आपको छोड़ेगी वहां काली माता का मंदिर भी है जहां आप दर्शन कर सकते हैं और यहीं से हंड्रेड मीटर से raghupur fort या serolsar lake का ट्रैक शुरू कर सकते हैं। अगर आप raghupur fort का ट्रैक करना चाहते हैं तो ये छह किलोमीटर का टोटल ट्रैक है, three kilometre each side.
So we are halfway through the trek. Total three kilometers का trek है। So first one point five kilometer was easy, सीधा सा trekking, but अब थोड़ी पहाड़ की चढ़ाई है and it's getting difficult. What we know is the last half kilometer is the most difficult one. So let's see how it goes. <laughs> How's your experience, Pooja?
Fingers crossed. <laughs> Oh, it's difficult.
<laughs> It's difficult.
It's, I mean, yeah, this is first time I'm tracking.
It's starting to get difficult now.
Yes, it will be more difficult for us for sure.
<laughs> Yeah. Let's see. चलते हैं अब, rest हो गया.
Yes, yes.
So you must be physically fit to do this trek and you must also wear comfortable shoes. Trek का रास्ता आपको काफ़ी अच्छा लगेगा एंड यहाँ से स्नो कैप्ड माउंटेन्स भी दिखने लगेंगी। पहले डेढ़ किलोमीटर के बाद एक पॉइंट आएगा जहाँ आप खाने पीने का सामान ले सकते हैं, थोड़ा रेस्ट कर सकते हैं। टोटल एक डेढ़ घंटे के ट्रैक के बाद आप पहुंच जाएंगे Raghupur fort and this is the view that you will witness. Isn't it amazing? यहाँ पर आपको बेसिक खाने पीने के लिए काफी शॉप्स दिखेंगी एंड यहाँ पहाड़ों वाली मैगी को मिस मत कीजिएगा। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था, आप jalori pass से raghupur fort का ट्रैक कर सकते हैं या फिर आप serolsar lake trek के लिए जा सकते हैं। Serolsar trek total twelve kilometres का ट्रैक है, बट इसका रास्ता रिलेटिवली इजी है। दोनों ट्रैक्स को एक दिन में कर पाना शायद सबके लिए फिजिबल ना हो, तो आप दो दिन में भी इसे प्लान कर सकते हैं। serolsar lake के अराउंड का व्यू काफी अच्छा है एंड लेक का पानी काफी क्रिस्टल क्लियर है। यहाँ पर बूढ़ी नागिन का मंदिर भी है जहाँ पर आप दर्शन कर सकते हैं। अगर आप jibhi वाया बस वापस आना चाहते हैं तो तीन बजे तक मैक्स वापस jalori pass पहुंच जाएं, क्योंकि उसके बाद इतनी बसेस नहीं चलती। यहाँ बस स्टॉप के अराउंड आपको हाथों से बने हुए वुलन वेयर आइटम्स खरीदने को मिलेंगी, जो कि बहुत ही नॉमिनल प्राइसेस में अवेलेबल होते हैं। एंड आप अगर ज़्यादा सामान लेंगे तो प्राइसेस भी नेगोशिएट कर सकते हैं। jibhi में आकर आप शेषनाग देवता मंदिर में भी जाकर दर्शन कर सकते हैं। ये थी कुछ पर्टिकुलर प्लेसेस जो आप jibhi में विजिट कर सकते हैं, बट ट्रस्ट मी, ये इतनी प्यारी जगह है कि आप जिधर भी देखेंगे आपको सुकून ही मिलेगा। अगर आपकी वापसी की बस ऑट से शाम में है तो आपको ऑट टाइमली पहुंचना होगा। jibhi से ऑट आने के लिए आप मुसाफिर कैफे के सामने के पुल से बस ले सकते हैं। बस अराउंड थ्री थर्टी आती है तो आप टाइमली पहुंच जाएंगे, वरना आप कैब करके भी ऑट तक आ सकते हैं और यहाँ से दिल्ली या चंडीगढ़ की बस ले सकते हैं।
I hope I was able to cover all the info that you need to plan your trip for Jibhi. If you like this video, do give it a thumbs up and please subscribe to my channel if you haven't already, and I'll see you in my next video. Till then, bye bye and take care.